Hello dear students, welcome back to my study में दिल्ली चैनल। और आज की जो वीडियो है उसमें हम चर्चा करने वाले हैं कार्यपत्रक 32 की, यानी कि वर्कशीट नंबर 32 की, जो class 6 के सामाजिक विज्ञान के बच्चों के लिए दिनांक 11 नवंबर 2021 के लिए आई हुई है और जिसका उप विषय है सरकार के स्तर। तो बच्चों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। तो आइए बच्चों, अब आज की वर्कशीट को देखते हैं। पिछली कुछ वर्कशीटों में हमने पढ़ा था कि देश में सभी लोग एक साथ रहकर काम कर सकें, इसके लिए सरकार को सभी ज़रूरी इंतजाम करने होते हैं, जैसे सुरक्षा के लिए सेना, कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस, स्वास्थ्य सेवाएं, यातायात सुविधाएं जैसे कि सड़क, रेल, हवाई जहाज आदि, डाक संचार, शिक्षा व्यवस्था, बैंक, बिजली, पानी तथा सभी नागरिकों के लिए भोजन इत्यादि। आप लोगों ने देखा भी है और पिछली क्लासों में पढ़ा भी है कि जो हम लोगों के लिए सरकार द्वारा कुछ इंतजाम किए जाते हैं उसमें क्या क्या होता है। जैसे अगर सुरक्षा की बात करें तो सुरक्षा के लिए सेना है, ठीक है, और कानून व्यवस्था बिगड़े ना, लोगों लोगों जैसे आपस में लोग लड़े भिड़े ना, तो इसके लिए क्या होता है, पुलिस है, ठीक है। फिर स्वास्थ्य सेवाएं यानी कि अस्पताल, मतलब कोई बीमार हो गया तो उसके लिए स्वास्थ्य सुविधाएं अच्छी से अच्छी दी जाती हैं सरकार के द्वारा, ठीक है। और यातायात सुविधाओं में आप देखते हैं जैसे कि सड़क है, रेल है, हवाई जहाज़ है, ठीक। और एक दूसरे के पास सूचनाएं पहुंचाने के लिए देखिए डाक संचार है, ठीक है। और पढ़ने के लिए स्कूल है, शिक्षा व्यवस्था भी है, ठीक है। और जैसे पैसे के लेन देन के लिए बैंक है, ठीक है, बिजली की व्यवस्था, पानी की व्यवस्था, ठीक है, और सभी नागरिकों के लिए भोजन की व्यवस्था, ये सब जो है सरकार ने हम लोगों के लिए यानी कि लोगों के लिए इंतजाम कर रखे हैं। तो ये सब सरकार के काम हैं। तो सरकार ये सारे इंतजाम कैसे करेगी? सरकार अलग-अलग स्तरों पर काम करती है। देखिए, अगर किसी एक के हाथ में सारे काम दे दिए जाएं तो वो उतने अच्छे से नहीं कर पाएगा जितने अच्छे से कि उस काम को कई लोगों के हाथ में दे दिया जाए। तो इसके लिए क्या होता है कि सरकार को अच्छे से कामकाज करने के लिए जो उसके काम हैं वो उसको जो है कई भागों में बांट दिया जाता है। तो भारत की अगर बात करें तो यहाँ पे जो सरकार है उसको तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है। और जिसमें सबसे ऊपर जो है उसको बोलते हैं राष्ट्रीय स्तर की सरकार, ठीक है, राष्ट्रीय स्तर पे, फिर राज्य स्तर पे, ठीक है, और सबसे निचले स्तर को बोलते हैं स्थानीय स्तर की। तो इस तरीके से भारत में जो है तीन स्तर की सरकारें हैं। कौन-कौन सी हैं? स्थानीय स्तर की, राज्य स्तर की और राष्ट्रीय स्तर की। तो तीन स्तरों पर जो है सरकार द्वारा कार्य किया जाता है। तो आइए इसमें आगे देखते हैं।
देखिए यहाँ पे एक त्रिभुज के आकार में आपको समझाने के लिए दिया हुआ है। तो देखिए इसमें सबसे ऊपर जो है क्या है, राष्ट्रीय सरकार, ठीक है, जो केंद्र की सरकार है यानी कि राष्ट्रीय सरकार। दूसरी है राज्य की सरकार, मतलब जितनी राज्य हैं, जैसे भारत में अगर टोटल 28 राज्य हैं तो 28 राज्यों में भी सरकारें हैं और कुछ केंद्र शासित प्रदेश हैं वहाँ की भी सरकारें हैं, ठीक है, तो उसको बोलेंगे राज्य सरकार। और जो तीसरा है वो है स्थानीय सरकार। ये आपको जिले के स्तर पे दिखाई देती है, जैसे कि नगर पालिका है, ठीक है, तो ये सब चीज़ें और ग्राम पंचायत, ये सब जो चीज़ें हैं ये सब क्या है, ये सब स्थानीय सरकार के भाग हैं। तो देखिए आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं स्थानीय सरकार। देखिए एक राज्य में जिला स्तर पर लोगों की स्थानीय ज़रूरतों जैसे सड़कों की साफ सफाई, पार्कों, सामुदायिक भवनों तथा प्राथमिक चिकित्सालय का रख रखाव इत्यादि का इंतजाम स्थानीय स्तर की सरकार करती है। जैसे मान लीजिए आपके गली में जो है गंदगी है, अब उसके बारे में एक केंद्र की सरकार, जैसे मान लीजिए केंद्र में मोदी सरकार है, तो उसको उस गली के विषय में उतने अच्छे से वो काम नहीं कर पाएगी जो आपके मोहल्ले के या जो आसपास के जो लोग हैं, जो जानते हैं, जो देखते हैं, वो उतने बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। तो इसलिए उसकी काम के लिए जो है स्थानीय स्तर पर सरकार का गठन किया जाता है, ठीक है। तो जो स्थानीय सरकार है वो क्या-क्या काम करती है, जो आपके आसपास के जैसे सड़कों की साफ सफाई करनी हो, पार्क हैं, ठीक है, और सामुदायिक भवन, प्राथमिक चिकित्सालय, इनका रख रखाव, इनकी साफ सफाई, ये सारा काम और ये सारा इंतजाम जो है स्थानीय स्तर की सरकार द्वारा की जाती है। आइए बात करते हैं राज्य सरकार की। तो किसी राज्य में लोगों की कुछ ज़रूरतों का इंतजाम राज्य सरकार करती है, जैसे कि राज्य में सड़क, शिक्षा, जिला अस्पताल, पीने के पानी आदि की व्यवस्था। तो देखिए जो राज्य सरकार होती है, हर राज्य में जो है सरकारें हैं, ठीक है। जैसे दिल्ली में अगर बात करें तो यहाँ पर देखिए आम आदमी पार्टी की सरकार है, ठीक है, केजरीवाल सरकार है। यूपी में आप देखेंगे तो बीजेपी की सरकार है, ठीक है। तो इस तरीके से हर राज्य में सरकार होती है। तो उसके क्या काम होते हैं, वो लोगों की ज़रूरतों, कौन-कौन सी ज़रूरतों को पूरा करता है, तो उसमें मुख्य रूप से देखिए सड़क, ठीक है, शिक्षा की व्यवस्था, जिला अस्पताल, ठीक है, अस्पतालों की व्यवस्था, फिर पीने के पानी, ये सब चीज़ों की जो व्यवस्था करती है वो राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। और सबसे ऊपर अगर हम बात करें तो वो है राष्ट्रीय सरकार, यानी कि भारत सरकार।
तो देखिए, कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिनका संबंध पूरे देश से होता है। जो राष्ट्रीय सरकार होती है, ये इसको वैसे काम दिए गए हैं जो पूरे देश से रिलेटेड हों, जैसे कि सुरक्षा, मुद्रा, रेल सेवा आदि ऐसे कार्यों का इंतजाम राष्ट्रीय स्तर यानी राष्ट्रीय सरकार करती है। देखिए यहाँ पे देखिए सुरक्षा की बात करें, अभी जैसे मान लो कोई पड़ोसी देश हमला कर दे भारत पे, तो उस पर राज्य सरकारों का वहाँ पे वो राज्य सरकारें सुरक्षा नहीं दे पाएंगी। ऐसे में केंद्र सरकार का वहाँ पे महत्व बढ़ जाता है, तो वो, वो जो है केंद्र सरकार के हाथ में है सुरक्षा की व्यवस्था। फिर मुद्रा, जैसे मान लीजिए कौन, जैसा अभी जल्द में ही जो है आ, नोट बदले गए थे, जैसे कि क्या हुआ था कि हज़ार के नोट बंद कर दिए गए, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम भी जो है केंद्र सरकार के अंतर्गत है, यानी कि राष्ट्रीय सरकार के अंतर्गत है। रेल सेवा, जो भी आप रेल सेवा देखते हैं, ट्रेन, वो सब जो है केंद्र सरकार के हाथ में है। तो ये सारे काम, ये सारे इंतजाम जो है, ये सारी सुविधाएं कौन देता है? राष्ट्रीय सरकार के द्वारा दिया जाता है। तो आइए बच्चों, आज की इसी वर्कशीट से रिलेटेड कुछ आपसे प्रश्न पूछे गए हैं, उसे देख लेते हैं। कथन दिए हैं और उनमें सही ऑप्शन को गोला करना है। निम्नलिखित कथनों में से पहचानिए कि वे सरकार के किस स्तर से संबंधित हैं। कथन दिया है और दूसरे साइड में लिखा है स्थानीय स्तर, राज्य स्तर और राष्ट्रीय स्तर। तो देखिए, पहले पहला बात करते हैं पश्चिम बंगाल सरकार का अपने राज्य में सभी सरकारी स्कूलों में कक्षा आठ में बोर्ड की परीक्षा लेने का निर्णय। तो देखिए यहाँ पे एक राज्य का बात हो रही, पश्चिम बंगाल क्या है, एक राज्य है, वहाँ ममता बनर्जी की सरकार है। तो वहाँ पे ये दिया जा रहा है कि अपने राज्य में सभी सरकारी स्कूलों में कक्षा आठ में बोर्ड की परीक्षा लेने का निर्णय। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्योंकि एक राज्य से संबंधित है, राज्य सरकार से संबंधित है, तो यहाँ पे राज्य सरकार वाले ऑप्शन को गोला करेंगे, ये ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट है दिल्ली के मंगोलपुरी इलाके में, यहाँ पे देखिए दिल्ली के एक इलाके की बात हो रही है, दिल्ली के मंगोलपुरी इलाके में सार्वजनिक शौचालय बनाने का निर्णय। तो यहाँ पे एक इलाके मतलब एक स्थानीय जगह की, मतलब एक स्थान की बात हो रही है। तो यहाँ पे जो ये काम है यह नगर पालिका के द्वारा देखा जाएगा, तो ऐसे में जो है ये स्थानीय स्तर पर हो जाएगा, ठीक है। दूसरे में क्या हो जाएगा, स्थानीय स्तर। अब नेक्स्ट है हरियाणा सरकार का। देखिए यहाँ पे एक हरियाणा क्या है, एक राज्य है, ठीक है, और वहाँ की सरकार की बात, मतलब हरियाणा सरकार की बात, यानी हरियाणा राज्य की बात हो रही है। तो अपने राज्य में सभी किसानों को मुफ्त बिजली देने का निर्णय। तो देखिए हरियाणा सरकार के द्वारा यानी कि एक राज्य के द्वारा निर्णय लिया जा रहा है, तो यहाँ पे राज्य स्तर हो जाएगा, तो यहाँ पे राज्य स्तर को गोला करेंगे।
नेक्स्ट है पटना। देखिए पटना एक ज़िला है, बिहार की राजधानी भी है और पटना एक ज़िला है, ठीक है। तो उसमें दे रहा बच्चों के लिए पार्क बनाने का निर्णय। तो चूंकि एक ज़िले के अंतर्गत काम हो रहा है, ज़िले में काम हो रहा है, तो यहाँ पे ये जो है एक स्थान की बात हो रही है, तो यहाँ स्थानीय स्तर पर यहाँ पे हो जाएगा, तो यहाँ स्थानीय स्तर को आप गोला करेंगे। और नेक्स्ट है एक हज़ार रुपये का नया नोट शुरू करने का निर्णय। तो देखिए जो नोटों का जो मुद्रीकरण विमुद्रीकरण या नोट बदलने का या जो भी काम है मुद्रा से रिलेटेड, वो जो है केंद्र सरकार यानी कि राष्ट्रीय स्तर की सरकार का काम है। तो यहाँ पे जो राष्ट्रीय स्तर वाला गोला है उसे हम काला कर देंगे। तो इस तरीके से ये आज की वर्कशीट आपकी कंप्लीट होती है। I hope video आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.